नमस्ते। आज से करीब दो महीने पहले मैंने एक वीडियो अपने चैनल पे डाली थी, आर यू अ हीलर या ट्रेट्स, जिसे समझ में आए कि आप एक हीलर हैं। और आप में से बहुत से लोगों ने उसके साथ रेजोनेट किया और बताया, शेयर किया कैसे कैसे किन किन चीज़ों को लेकर उनको फील होता है कि वो उस पाथ पे हैं, उस जर्नी पे हैं या वो एक हीलर हैं और कैसे वो उन चीज़ों से रेजोनेट करते हैं। आज की वीडियो में मैं थोड़ा सा हट की बात करूंगी और बात करूंगी spiritual awakening की कि आप क्या उस जर्नी में हैं। और ये मैंने स्पेशली वीडियो इसलिए चुना कि नंबर वन, आज एक तो ये हमारा साल 2023 का जो साल है 2023 का, जैसे बिगिनिंग में मैंने कहा था सेवन से इम्पैक्ट है। Seven is Ketu and Ketu is all about spirituality और हम spirituality से रिलेटेड बहुत बातें करते हैं। तो ऐसे में हम में से बहुत से लोग हैं जो इस पाथ पर by choice and sometimes but not by choice because of जो हालात हैं उसकी वजह से हम इस पाथ पर चले आते हैं या चल रहे हैं या हैं या काफ़ी हद तक आगे निकल चुके हैं। तो मैं आज आपसे नाइन ऐसे साइंस की बात करूंगी जिनसे क्लैरिटी मिलेगी कि हम इस पाथ पर हैं और अगर अब हैं तो हम कहाँ हैं। तो आप मुझे इस वीडियो के एंड तक देखिएगा और बताइएगा कि इन नाइन में से ऐसा, ऐसे कितने सारे ट्रेट्स हैं जिनके साथ आप रेजोनेट करते हैं और आप इस पाथ पे हैं। यूँ तो कहा जाए spiritual awakening सुनते तो बहुत अच्छा सा लफ्ज़ लगता है, है ना? ऐसा लगता है कि अरे वाह, मतलब शायद जो इंसान स्पिरिचुअली अवेकन है उसकी लाइफ तो मतलब कायनात और बहुत खूबसूरत और कुछ भी ऐसा नहीं है, परेशानी नहीं या कोई दुख नहीं, कोई तकलीफ़ नहीं। जबकि सच्चाई ये है कि spiritual awakening होती है तो आप बहुत अकेले पड़ जाते हो। बहुत से ऐसे ट्रेट्स होते हैं जहां आपको ऐसे लगता है कि डिफ़िकल्ट फेज़ आता है। जानते हैं, जैसे बिल्कुल उस तरह से जैसे जब हम डाइव करते हैं, जो स्विमिंग करते हैं जानते होंगे, जब हम ऊपर से छलांग मारते हैं तो सबसे पहले हम बिल्कुल लोएस्ट लो बॉटम तक जाते हैं, है ना? और स्विमिंग पूल के बिल्कुल बॉटम तक जाएंगे और टच करके और फिर वापस ऊपर निकल के आते हैं। तो एग्जैक्टली सेम हमारी लाइफ के साथ अक्सर होता है, जब हम spiritual awakening के पाथ पे होते हैं तो हम हिट करते हैं lowest low of the life और उसके बाद हमारी जर्नी वापस ऊपर की तरफ को शुरू होती है। नमस्ते, welcome to Nitty Gritty with Doctor Neeti Kaushik and thank you so much for this beautiful abundant family. जो सबसे पहला ट्रेट ये है कि आप चीज़ों को सोचते हैं और वो बहुत जल्दी से प्रैक्टिकल रियलिटी में कन्वर्ट हो जाती हैं, बहुत जल्दी से फ्रूटेशन पे आ जाती हैं। यानी आपको बहुत देर इंतज़ार नहीं करना पड़ता किसी चीज़ के लिए और आपको ऐसा लगता है अरे ये मैजिक कैसे होने लगा मेरी लाइफ में, मतलब मैंने तो इस बारे में जस्ट सोचा था और सोचते ही ये सब कुछ होने लगा। अगर मैंने चाहा कि आज शायद कुछ इस तरह से कुछ खाने का मन है और वही चीज़ सामने आ गई। ऐसे बहुत सारी चीज़ें जिसको हम इत्तेफाक कहते हैं और जो हम सोचते हैं और वो तुरंत तुरंत होने लगता है। तो this is the first sign कि आप spiritual awakening के पाथ पे हैं। सेकेंड इंपॉर्टेंट साइन, आपके सामने बहुत सारी ऐसी चीज़ें होने लगती हैं जो आप ऑब्जर्वेशन में आते हैं, यानी आप देखने लगते हैं कि आपको एंजल नंबर्स दिखने लग जाते हैं और आपको लगता है ये क्यों, आपको अचानक से आप जाएंगे बाहर और कहीं से एक फेदर सा उड़ता हुआ आएगा और आपको लगेगा ये फेदर कहाँ से आया, या आप एकदम से आगे चलने लगेंगे और सामने फेदर दिखेगा। फिर अचानक से ऐसा लगने लगता है कि ये जो हो रहा है ये ऐसा मुझे शायद सपने में दिखा था, मतलब मुझे ऐसे लगा कि ऐसा कुछ हुआ है। आपकी ड्रीम्स में आपको मैसेजेस आते हैं, आपकी intuition बहुत स्ट्रांगली काम करती है, आप अपने सेल्फ के साथ बहुत जुड़े हुए हो और that this is the reason आपका connection with the universe becomes very strong and this is how आप क्या करने लगते हो, आप बहुत जल्दी से डाउनलोड्स लेने लगते हो। डाउनलोड्स आपको बहुत जल्दी से समझ में आने लगते हैं या आप तक वो चीज़ें बिना रुके टुके मतलब पहुँचने लगती हैं। तीसरा साइन, आपको सिंक्रोनिसिटीज़ नज़र आएंगी अपने आसपास। मतलब आपको ऐसा लगेगा कि अरे ये सब ऐसा कैसे, जो सोचा था ये कैसे हो गया। हर चीज़ में बिल्कुल सिमिलैरिटीज़ दिखेंगी। आपको लगेगा आज मुझे इस क्वेश्चन का आंसर ढूंढना है, मतलब आपके मन में कोई एक क्वेश्चन है वो जो आया और तुरंत से एक गाना आएगा और उस गाने के अल्फाज जो होंगे वो उस क्वेश्चन का आंसर होंगे। जैसे बहुत से लोग मुझे कहते हैं मैम यही क्वेश्चन मैं सुबह से मुझे परेशान कर रहा था और जैसे ही मैंने मोबाइल ऑन किया, इंस्टाग्राम पे गया और आपकी वीडियो देखी और उस क्वेश्चन का आंसर मिल गया। तो ऐसे में मैं कुछ नहीं कर रही हूँ, फॉर श्योर कौन कर रहा है, यूनिवर्स कर रहे हैं, ताकि आप तक वो चीज़ बिना फिल्टर हुए पहुंच जाए और आपको आंसर्स मिल जाएं। सो, ऐसे में बहुत सी सिंक्रोनिसिटीज़ हम देखने लगते हैं अपनी लाइफ में। अब मैं आती हूँ पॉइंट नंबर फोर, और पॉइंट नंबर फोर ये कहता है कि आप नेचर से बहुत कनेक्ट होने लग जाते हो। आपको सुकून, शांति, प्यार और एक एक ठहराव तब आता है जब आप नेचर के साथ होते हो। आपके अंदर छटपटाहट होती है, आपको लगता है मुझे ये शोर नहीं चाहिए, मुझे ये, आ, ये डिस्को वाला शोर नहीं चाहिए, मुझे लेट नाइट तक जगना और मूवीज़ या रात तक की जो कहते हैं ना एक आर्टिफिशियल दुनिया है उससे निकल के आप नेचुरल दुनिया में जाने लगते हो और आपको लगता है मैं पेड़ों के पास समय बिताऊं, मैं पानी में समय बिताऊं, मैं पहाड़ों पे समय बिताऊं, मैं एक, एक नेचर के साथ रहने में आपको अच्छा लगेगा। आप बहुत से प्लांट्स अपने घर में लाने लगेंगे, आपको चारों तरफ हरियाली देख के बहुत अच्छा लगेगा। आप कनेक्ट करेंगे नेचर की हर उस चीज़ से जो आपको बहुत अच्छी लगती है। शायद इतने सदियों से आपने कभी बादल नहीं देखे होंगे, आप बादलों की तरफ देखने लगेंगे, आप आसमान की तरफ देखने लगेंगे, आप डेप्थ देखने लगेंगे आसमान की। वो सब चीज़ें जो नेचर ने कहते हैं ना फ्री में प्रोवाइड की हैं, उसकी तरफ आपका ध्यान जाने लगेगा, तवज्जो होने लगेगी। नेक्स्ट मैं आती हूँ पॉइंट नंबर फाइव पे, और पॉइंट नंबर फाइव ये कहता है आप अपने साथ जुड़ने लगते हो, सेल्फ के साथ जुड़ने लगते हो, अपने साथ समय बिताना पसंद करते हो। पूरे चौबीस घंटों में से वो जो आपके पास आधा एक घंटा खुद के लिए मिलता है ना, वो आपके लिए जो मी टाइम है, आपको ऐसा लगता है कि वही सबसे अच्छा टाइम है। और प्लस आपको मेडिटेट करना अच्छा लगने लग जाता है। पॉइंट नंबर सिक्स, आपकी लाइफ में वो लोग एंटर होने लगते हैं जो आपको इस जर्नी में आगे लेके जाएंगे। यानी आप ट्रेन में सफ़र कर रहे हैं, जिस कंपार्टमेंट में हैं उस कंपार्टमेंट में कुछ लोग निकल जाते हैं छोड़ के वो अपने अपने डेस्टिनेशन पे, और कुछ नए लोग एंटर होते हैं और वहाँ से आपकी जर्नी शुरू होती है।
अब इसको लिटरल मत समझिएगा, अब समझ में ये आई आना चाहिए आपको कि लाइफ के इस पड़ाव पे आप देखेंगे कि कुछ नए लोग आपकी लाइफ में जुड़ गए और वो जो नए लोग जुड़े हैं उन्होंने आपकी हेल्प करनी शुरू की। किस चीज़ को लेके उन्होंने हेल्प करनी शुरू की कि आपको लगा जिस रास्ते जाना था, अरे ये तो इसी के ही पार्क ही हैं, अरे इनको तो इसी के बारे में ज्ञान है, मुझ मैं तो यही ढूंढ रहा था कि कोई मुझे मिल जाए जो मुझे यहाँ से आगे का रास्ता दिखाए, मेरी लाइफ का आगे का रास्ता दिखाए, मेरी जर्नी का रास्ता दिखाए। और वही लोग आपकी लाइफ में आने शुरू हो जाते हैं और वही लोग आपके साथ हैंड होल्ड करके आपको आगे तक का रास्ता लेकर जाते हैं, दिखाते हैं। सेवेंथ इंपॉर्टेंट थिंग, आपको उन लोगों से, उन परिस्थितियों से, उन चीज़ों से बिल्कुल डर नहीं लगता जो आपके साथ में पहले जिनसे आप घबराते थे। किसी को फेस करना आप डरते थे, आप सोचते थे कहीं कुछ गलत नहीं हो जाए, आपके अंदर वो है, अ, एक एक घबराहट थी या डर था। आप उन सबसे निजात पाते हो, आपको ऐसा लगता है कोई फ़र्क ही नहीं है। अब अब ना तो किसी, किसी का खौफ, ना किसी का डर, ना कोई अनहोनी का डर। आप कहते हो जो होगा देखा जाएगा, बिंदास परवाह ले, right? This is what you start thinking and you start feeling कि अब ठीक है, चलने दो, लाइफ बहुत बढ़िया चल रही है, जो होगा देख लेंगे, निपट लेंगे, हो जाएगा। इसके बाद हम आते हैं पॉइंट नंबर एट पे। आपका खान पीन का ढंग बदल जाता है। अब वो पैकेज वाला food, late night parties, online parties, online, online order करना खाने को, स्विगी जोमेटो यहाँ वहाँ तहाँ, या देर से बाहर का खाना, या जो होटल के खाने का स्वाद, वो सब आपको अजीब सा लगने लगता है, हैवीनेस की फीलिंग आने लगती है, आपको लगता है ये नहीं मुझे चाहिए। और आपको सुकून मिलता है मूंग दाल खिचड़ी में, आपको सुकून मिलता है सिंपल हल्का सब्जी, हल-, हल्की खाना, जैसे घिया की सब्ज़ी, हल्का खाना, हल्की सब्जियाँ। अ, जो आनंद आप नेचर और नेचर से जुड़ी चीज़ों से पाने लगते हो, आपको ऐसा लगता है यार ये सब्ज़ी का टेस्ट ऐसा पहले कभी नहीं आया, क्योंकि अब आप नेचर और नेचुरल प्रोडक्ट्स के अंदर बिलीव करने लगते हो और सिर्फ बिलीव ही नहीं करने लगते, उनको रेलिश करने लगते हो, उनको चेरिश करने लगते हो। Last but not the least, यहाँ से आपकी जर्नी शुरू होती है हर रोज़ मेडिटेट करने की। यहाँ से जर्नी आपकी शुरू होती है हर रोज़ रीड करने की। आप अपने आप की इम्प्रूवमेंट के लिए, अपने आसपास के माहौल की इम्प्रूवमेंट के लिए, जो आपके आसपास घट रहा है उसके लिए, हर चीज़ के लिए आप सोचते हो मुझे अपने आप को बेटर करना है। तो ऐसे में आप और पढ़ने लगते हो, नए नए टॉपिक्स के बारे में रिसर्च करने लगते हो, नए चीज़ों को पढ़ने लगते हो, नई बातों को जानने लगते हो, और साथ साथ में आपको meditation में इतना आनंद आता है जिसका कोई मतलब there is no alternative to it. और आपको वो सुकून, जो जिसको कहते हैं ना सच्चा सुकून, आपको अपने अपनत्व में आता है, आपको नेचर के साथ आता है, आपको भगवान की उस हर दी हुई चीज़ के साथ आता है जो फ्री में भगवान ने दी है।
सो, ये थे सारे नाइन के नाइन पॉइंट्स। आप बताइएगा मुझे इनमें से कितनों के साथ रेजोनेट किया, क्या आपकी लाइफ में ये सारी चेंजेस हैं, आ चुकी हैं, आ रही हैं, या आप इस पाथ पे हो। मुझे बहुत अच्छा लगेगा आपके कमेंट्स पढ़ के, और मुझे ही नहीं, आपके कमेंट्स बहुत से लोगों को, बहुत सारे लोगों को बहुत सारा नज़रिया भी दे पाते हैं, बिकॉज दे ऑल्सो फील कि वो गलत रास्ते नहीं हैं, या उनको ऐसा लगे कि वो अकेले पड़ गए हैं, तो वो ऐसा अकेले पड़ने वाला नहीं है। I hope you enjoyed this video. Thank you so very much and God bless you. Lots and lots of love. बताइएगा मुझे प्लीज़ कमेंट बॉक्स में आपको और कौन से टॉपिक्स हैं जिनके ऊपर आप चाहते हैं कि मैं कंटेंट आपके लिए दूं, शेयर करूं, जिससे आपकी डेवलपमेंट में कुछ ना कुछ और भला हो। Thank you and God bless you. हाँ, अ, ये मेरी सेलेनाइट का लैम्प है और ये मुझे बहुत प्यारा है। आज मैंने स्पेशली वीडियो इसके पास बैठ के बनाई है क्योंकि आ, मुझे इसकी एनर्जीज़ बहुत अच्छी लगती हैं, बहुत कामिंग एनर्जीज़ हैं, बहुत पीसफुल एनर्जीज़ हैं, और मैं अपने बेडरूम में ज़रूर इसको at least once in a week चलाती हूँ ताकि पूरे आराम से काम वाला मतलब माहौल बहुत कामिंग हो जाए। कभी-कभी अपने बेडरूम में, कभी मैं लिविंग रूम में, कभी जहाँ हम टेलीविज़न देखते हैं वहाँ, कहीं ना कहीं मैं इसको रखती हूँ और ज़रूर इसका यूज़ करती हूँ। Thank you so much and all the very best to you.